Hello friends, welcome to my channel back To The Basics. दोस्तों, हमारे चैनल का एक ही लक्ष्य है, to crack UPSC examination without any fear. और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आप भी बिना किसी डर के UPSC एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद अभी हम लोग पॉलिटी रिलेटेड MCQ सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें से कि आज का टॉपिक है Anti defection Laws 5th and 6th schedule. दोस्तों, मेरा नाम है आनंद मोहन और मैं आप लोगों को अभी MCQs कराऊंगा इस टॉपिक पर। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 है, with reference to the disqualification of members of political parties on grounds of anti-defection, which of the following statements is are incorrect? आपको बताना है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स जो हैं वो इनकरेक्ट हैं। तो देखिए <laughs> इनकरेक्ट है रिगार्डिंग Anti defection Laws, ठीक है। तो दे-, देखिए, if he voluntarily gives up his membership of such a political party, तो देखिए अगर कोई इंसान अपनी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबरशिप गिव अप कर देता है वॉलेंटरली, तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, अ, अपने एमपी या फिर एमएलए के पोजीशन से। तो ये बात तो करेक्ट है, इनकरेक्ट नहीं है। फिर देखिए, if he votes or abstains from voting in such a house contrary to the direction used by his political party and such act has been condoned by the political party within 1 month. तो देखिए प्रोविजन ये है कि अगर कोई इंसान, अ, को, कोई एमपी या एमएलए उसका जो पॉलिटिकल पार्टी है उसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग वोट नहीं करती है, उसके जो डायरेक्शन देता है, दिया जाता है पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा, उस डायरेक्शन के अनुसार वो इंसान वोट नहीं करता है, तो उसको अपना इ-, अपने इस एक्ट को 15 डेज के विदिन, 15 डेज के विदिन कॉन्डोन कराना होगा, माफ़ करवाना होगा, माफ़ करवाना होगा। अदरवाइज वो भी क्या हो जाएगा, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, अदरवाइज वो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन ये क्या है, party within a month, within a month नहीं दोस्तों, विदिन 15 डेज है। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया विथ रिस्पेक्ट टू डिस्क्वालिफिकेशन। तो राइट आंसर क्या हो गया यहाँ पर, ऑप्शन नंबर बी 2 ओनली। जो एंटी डिफेक्शन के जो प्रोविजंस हैं, एंटी डिफेक्शन लॉ के, वो प्रोविजंस आपको एकदम अच्छे से याद होने चाहिए, ठीक है। जैसे इंडिपेंडेंट मेंबर है, तो इंडिपेंडेंट मेंबर जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करेगा तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, ठीक है। अगर नॉमिनेटेड मेंबर है तो नॉमिनेटेड मेंबर के पास ये, ये पावर है कि वो नॉमिनेशन के 6 महीने के अंदर अंदर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकता है। नॉमिनेशन के 6 महीने के अंदर अंदर वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकता है। अगर 6 मंथ के बाद वो कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करता है तो फिर वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। इसी तरीके से अगर, एक पार्टी से दूसरे पार्टी में कुछ मेंबर्स चले जाते हैं, तो अगर टू थर्ड मेंबर्स जाते हैं तो टू थर्ड मेंबर्स जाते हैं तो इसको बोला जाएगा मर्जर। तो मर्जर से अगर कुछ लोग जाते हैं, पॉलिटिकल पार्टी शिफ्ट करते हैं, तो फिर वो डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे, ठीक है। इसी तरीके से जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है, प्रिसाइडिंग ऑफिसर अगर अपनी मतलब प्रिसाइडिंग ऑफिसर जैसे स्पीकर या फिर चेयरपर्सन, ठीक है, अगर ये प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पद पर सिलेक्ट होने के बाद, ठीक है, अगर वो अपने पॉलिटिकल पार्टी से इस्तीफा देते हैं तो इस कारण से उनका मेंबरशिप डिस्क्वालिफिकेशन नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। एनीवेज क्वेश्चन वन का right answer is option number B, two only. आइए क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। With reference to the disqualification of members on ground of anti-defection, which of the following statements is are incorrect? आपको बताना है कि Anti defection law के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। तो बोल रहा है a nominated member of house becomes disqualified to remain, remain a member of house if he joins any political party immediately after such election. देखिए, एक नॉमिनेटेड मेंबर इमीडिएटली नॉमिनेट होने के इमीडिएट आफ्टर अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करेगा तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होगा। वो तब डिस्क्वालीफाई होगा जब वो आफ्टर सिक्स मंथ्स, सिक्स मंथ्स के बाद अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करता है तब वो डिस्क्वालीफाई होगा, ठीक है। तो इमीडिएटली आफ्टर सच इलेक्शन अगर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करेगा तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होगा। तो इसलिए statement one is wrong. Statement two देखिए, an independent member of a house becomes disqualified for being a member of house if he joins any political party after the expiry of six months from the date on which he takes his seat. ये भी गलत है दोस्तों। इंडिपेंडेंट मेंबर कभी भी चाहे ज्वाइन करे, ठीक है, इंडिपेंडेंट मेंबर कभी भी ज्वाइन करे वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, ठीक है। Independent member immediately after election join करे सिक्स मंथ्स, उससे कोई मतलब नहीं है, उसके पास ये सिक्स मंथ्स वाला विंडो नहीं दिया हुआ, तो ये स्टेटमेंट भी क्या है आपका गलत है। बेसिकली ये दोनों को एक दूसरे से उलट पुलट दिया गया है, ठीक है। तो टू का राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों, दोनों ही इनकरेक्ट हैं, तो इनकरेक्ट पूछा जा रहा है option number C, both one and two are incorrect. आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं। With reference to the exceptions of anti defection, anti defection law के जो एक्सेप्शंस हैं उनके रिगार्डिंग करेक्ट स्टेटमेंट्स आपसे पूछे जा रहे हैं, ठीक है। Anti defection law does not apply if a merger takes place when one third of the members of party have agreed to such merger. देखिए, वन थर्ड मेंबर्स के साथ अगर एक पॉलिटिकल पार्टी के वन थर्ड मेंबर्स किसी दूसरे पॉलिटिकल पार्टी में चले जाते हैं तो इसको बोला जाता है स्प्लिट, इसको बोला जाता है स्प्लिट। स्प्लिट के अकॉर्डिंग अगर कोई पर्सन अपनी पार्टी को शिफ्ट करता है, दूसरी पार्टी में जाता है, तो उसको पहले डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता था, पहले डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता था।
इसको पहले डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता था according to the fifty second constitutional amendment act, ठीक है। लेकिन देखा ये गया कि एक पॉलिटिकल पार्टी के वन थर्ड मेंबर्स को आसानी से जो है कन्विंस किया जा सकता था अपनी पार्टी बदलने के लिए, ठीक है। तो और कई सारी पार्टी इसी कारण से टूटने लग गई, ठीक है, कई सारी पार्टी इसी कारण से टूटने लगे। इसी कारण से ये स्प्लिट का प्रोविजन खत्म कर दिया गया, स्प्लिट का प्रोविजन खत्म कर दिया गया, यानी स्प्लिट का एक्सेप्शन जो है वो खत्म कर दिया गया। अब जो एक्सेप्शन है वो है मर्जर का। अब मर्जर होता है टू थर्ड मेंबर्स के साथ, टू थर्ड मेंबर्स के साथ। अगर टू थर्ड मेंबर्स किसी एक पॉलिटिकल पार्टी के दूसरे पॉलिटिकल पार्टी में चले जाएं, ठीक है, तो वो डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे। और ये है आपका कौन से अमेंडमेंट के से आया है, ये ninety first constitutional amendment act से आया है, ठीक है। तो एंटी डिफेक्शन से रिलेटेड टू अमेंडमेंट्स हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, फिफ्टी सेकेंड और नाइन्टी फर्स्ट। पहले जो है स्प्लिट अलाउड था, ठीक है, स्प्लिट अलाउड था। अब जो है स्प्लिट, स्प्लिट के थ्रू यानी वन थर्ड मेंबर्स लेके आप एक पॉलिटिकल पार्टी से दूसरे पार्टी में जाते हैं तो स्टिल आप डिस्क्वालीफाई होंगे ही होंगे। हाँ, अगर आप टू थर्ड मेंबर्स लेकर के एक पार्टी से दूसरे पार्टी में जाते हैं, जिसको कि क्या बोला जाता है, मर्जर। वन थर्ड को बोला जाता था स्प्लिट, टू थर्ड को बोला जाता है मर्जर। तो यहाँ क्या बोल रहा है, वन थर्ड, और यहाँ के वन थर्ड को क्या बोल रहा है, मर्जर। मर्जर वन थर्ड नहीं, मर्जर है टू थर्ड। तो पहला स्टेटमेंट आपका क्या है, रॉन्ग है। दूसरा देखिए, if a member after being elected as the presiding officer of house voluntarily gives up the members of his uh, party, he she ceases to hold that office. नहीं दोस्तों, अगर कोई इंसान प्रेसाइडिंग ऑफिसर के पद पर सेलेक्ट होने के कारण से अपनी पार्टी से इस्तीफा दे देता है, ठीक है, हालांकि एक बात ध्यान रखें, इंडिया में कोई इंसान प्रेसाइडिंग ऑफिसर के पद पर सेलेक्ट हो तो इस अपने पॉलिटिकल पार्टी से इस्तीफा देना जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है। लेकिन फिर भी बहुत लोग होते हैं कि वो सोचते हैं कि भाई पॉलिटिकल एक अनबायस्डनेस दिखाने के लिए वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी से इस्तीफा दे देते हैं, तो इस कारण से उनकी मेंबरशिप रद्द नहीं होगी, उनकी मेंबरशिप रद्द नहीं होगी। तो दूसरा स्टेटमेंट भी क्या है आपका, ठीक है, if a member after being elected as a presiding officer of the house voluntarily gives up the membership of his house, he ceases to hold that office. हाँ, तो दोस्तों ये एक्चुअली एक्सेप्शन है इसका, ये एक्सेप्शन है, ठीक है, ये एक्सेप्शन है कि अगर वो आ, अपने पार्टी से इस्तीफा दे दे जब वो प्रेसाइडिंग ऑफिसर से प, के पद पर इलेक्ट होता है, और फिर जब प्रेसाइडिंग ऑफिसर वो नहीं रह जाता है तो वो दोबारा फिर अपनी पार्टी को ज्वाइन कर सकता है। तो this is actually an exception of anti defection law. तो सेकेंड आपका करेक्ट होता है और फर्स्ट इनकरेक्ट है। यहाँ एक्सेप्शंस पूछे जा रहे हैं एंटी डिफेक्शन लॉ के, तो इसलिए थर्ड का राइट आंसर क्या हो जाएगा, option number B, two only.
आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं दोस्तों। With reference to anti defection which of the following statements is are incorrect. तो एंटी डिफेक्शन के रिगार्डिंग इनकरेक्ट स्टेटमेंट्स पूछे जा रहे हैं। तो पहला देखिए, the presiding officer decision is final and can not be questioned in any court. देखिए प्रेसाइडिंग ऑफिसर का डिसीजन फाइनल है, लेकिन it can be question in, in a court. Question इसको क्यों किया जा सकता है? क्योंकि मान लीजिए कि वो किसी मैलाफाइड के कारण, ठीक है, उन्होंने या बायसनेस के कारण ऐसा डिसीजन दिया हो, तो इसको कोर्ट में क्वेश्चन किया जा सकता है। और ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट रहा है in the Kihoto, Kihoto Hollohan case, Kihoto Hollohan case. You have to remember कि speaker's decision can be, speaker या presiding officers decision can be questioned in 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 court. और ये जजमेंट आया था किहोतो होलोहान केस में, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया। दूसरा देखिए, the presiding officer is empowered to make rules to give effect to the provisions of the tenth schedule. Tenth schedule यानी related to anti defection law, और इसके रिगार्डिंग रूल्स कौन बनाएँगे, इसके रिगार्डिंग रूल्स बनाएँगे प्रिसाइडिंग ऑफिसर, ठीक है। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। The presiding officer can take up an anti defection case on suo motu basis. दोस्तों सुओ मोटू बेसिस पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर एंटी डिफेक्शन का केस नहीं ले सकते हैं। वो कंप्लेन जब आएगा किसी मेंबर से, कंप्लेन आना चाहिए, वो भी किससे, मेंबर ऑफ हाउस से। जैसे मान लीजिए लोकसभा के स्पीकर हैं, तो कोई, कोई एमपी जो है वो भी कहाँ का, लोकसभा का एमपी अगर कंप्लेन करेगा तभी वो इस केस को ले सकते हैं, ठीक है। या किसी स्टेट के विधानसभा के स्पीकर हैं तो उसी स्टेट के उसी विधानसभा का कोई जो एमएलए होगा अगर वो कंप्लेन करेगा तभी प्रिसाइडिंग ऑफिसर इस केस को ले सकते हैं। इस, ये बात आपको ध्यान में रहे, सुओ मोटू बेसिस पर एंटी डिफेक्शन का केस प्रिसाइडिंग ऑफिसर नहीं ले सकते हैं। तो एनीवेज, तो फोर्थ का राइट आंसर क्या हो गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर, यहाँ इनकरेक्ट पूछा जा रहा है ना, तो ऑप्शन नंबर सी हो गया, वन एंड थ्री ओनली। आइए क्वेश्चन नंबर 5th देखते हैं। How has anti defection law impacted the dynamics of the Indian political system. तो इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम के डायनेमिक्स को एंटी डिफेक्शन लॉ ने किस तरह से इंपैक्ट किया है? तो देखिए, it has provided for greater stability in the respective legislature by checking the propensity of legislator to change the parties. तो बात सही है कि अगर पार्टी आप चेंज करेंगे तो आपका मेंबरशिप क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, आप डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे। तो इसलिए कहीं ना कहीं ग्रेटर स्टेबिलिटी को इसने प्रमोट किया है। दूसरा देखिए, it has completely rooted out party hopping from Indian politics. ऐसा नहीं है पार्टी हॉपिंग मतलब एक पार्टी से दूसरे पार्टी में शिफ्ट होने का जो ये है परंपरा है, इसको इसने कंप्लीटली रूट आउट कर दिया। ऐसा कुछ नहीं हुआ है दोस्तों। अभी क्या होता है, लोग मर्जर की तरफ चले जाते हैं, पूरा two third members of a political party shift allegiance from one party to another party. तो आप समझ सकते हैं कि ऐसा ये पूरी तरीके से खत्म तो नहीं हुआ है, ठीक है। तीसरा देखिए, It has encourage the legislators right to dissent and freedom of conscience. दोस्तों ये गलत है स्टेटमेंट। कहीं ना कहीं जो लेजिस्लेटर जैसे एमपी है, एक सिंगल एमपी अपने पार्टी के अगेंस्ट अब नहीं जा सकता है, ठीक है, अब पार्टी के अगेंस्ट ये नहीं जा सकता है, और यहाँ पर अगर वो पार्टी के अगेंस्ट जाएगा तो बोला जाएगा कि ये इनडिसिप्लिन है, फिर उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। इवन दो वो उसका पर्सनल ओपिनियन रखना चाह रहा हूँ, ये भी अलाउ उसको अब नहीं किया गया है। तो लेजिस्लेटर्स का right to dissent and freedom of conscience इससे कर्ब होता है, ना कि उसको और जगह मिलती है, ठीक है। फिर फोर्थ स्टेटमेंट देखिए, it has given clear cut constitutional recognition to the existence of political parties. बिल्कुल सही बात है, इसके पहले पॉलिटिकल पार्टीज कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशनड ही नहीं थी, पॉलिटिकल पार्टीज कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं थी, ये Anti defection Laws ही है जिसके कारण से पॉलिटिकल पार्टीज का मेंशन हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में। तो फोर्थ स्टेटमेंट आपका करेक्ट है। तो राइट आंसर क्या हो गया, option number D, one and four only. आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। The Constitution bars disqualification of a member on the grounds of defection in which of the following cases? ठीक है, the Constitution bars uh, disqualification of a member on the grounds of defection in which of the following cases? ठीक है, तो देखिए, merger of two political parties with one third uh, of members of legislature legislature agreeing to such a defection. देखिए अगर वन थर्ड होगा तो मर्जर नहीं कहेंगे ना, मैं क्या बोला, मर्जर होगा टू थर्ड से, तो ये तो आपका गलत हो गया। दूसरा देखिए, split in a political party with one third members of legislators party agreeing for the split. देखिए स्प्लिट पहले अलाउड था by the fifty second constitutional amendment act, split allowed था और स्प्लिट वन थर्ड मेंबर से ही होता था, ये भी बात सच है। लेकिन अब स्प्लिट के, के तहत जो प्रोविजन है ये खत्म कर दिया गया है, अब स्प्लिट को बदल दिया गया है मर्जर में, जिसके लिए जरूरी है कितना, टू थर्ड, ठीक है। तो दूसरा भी क्या है, गलत है। तीसरा देखिए, Voluntary resignation from the party by presiding officer of a house, ठीक है, voluntary resignation from the party by the presiding officer of a house. हाँ बिल्कुल, अगर जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर है, जैसे कोई स्पीकर के पद पर चुन लिया गया और अपने वो पॉलिटिकल पार्टी से वो रेजिग्नेशन देता है, ठीक है, तो उसका मेंबरशिप डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, उसका मेंबरशिप कैंसिल नहीं होगा, ठीक है, तो ये बात आपका बिल्कुल सही है। फिर फोर्थ देखिए, a nominated member's decision to join a political party before the expiry of six months from the date on which he takes seat in house. बिल्कुल, जो नॉमिनेटेड मेंबर है वो अपने नॉमिनेशन के सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर, सिक्स मंथ्स के अंदर अंदर किसी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई नहीं करे किया जाएगा। तो ये क्या है, ये ये दोनों क्या है, बार है, थर्ड एंड फोर्थ बार है ऑन the disqualification. One और टू कोई बार नहीं है डिस्क्वालिफिकेशन पर, ये बात आप समझ लीजिए। वन और टू दोनों स्टेटमेंट ही गलत है। वन तो स्टेटमेंट ही गलत है क्योंकि मर्जर वन थर्ड से नहीं होता है। टू जो है स्प्लिट से पहले डिस्क्वालिफिकेशन पर बार था, लेकिन अब ये स्प्लिट वाला प्रोविजन खत्म कर दिया गया है। तो <laughs> सिक्स का राइट आंसर क्या हो गया, option number D, three and four only.
क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखते हैं, which of the following provisions were added to the constitution by the ninety first amendment act. तो नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट से कौन सा प्रोविजन जोड़ा गया है? तो देखिए, the total number of ministers including the prime minister in the central council of ministers shall not exceed fifteen percent of the total strength of the parliament. तो ये स्टेटमेंट आपका दोस्तों गलत है। ध्यान रहे कि fifteen percent of the total strength of parliament नहीं, लोकसभा। पार्लियामेंट में क्या क्या होता है? लोकसभा, राज्यसभा और प्लस प्रेसिडेंट। तो फिफ्टीन, फिफ्टीन परसेंट जो स्ट्रेंथ है वो होनी चाहिए लोकसभा के फिफ्टीन परसेंट की, की बात हो रही है, ना कि लोकसभा प्लस राज्यसभा प्लस प्रेसिडेंट की। तो इसलिए स्टेटमेंट वन आपका गलत है। जो नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट सिंपल बात कहता है कि कितने मिनिस्टर्स हो सकते हैं, तो लोकसभा के, यानी जिसको हाउस ऑफ पीपल बोला जाता है, हाउस ऑफ पीपल के, अ, स्ट्रेंथ के फिफ्टीन परसेंट से अधिक मिनिस्टर्स नहीं हो सकते हैं, ठीक है, और इसमें प्राइम मिनिस्टर भी इंक्लूडेड है, तो ये तो सही है, लेकिन ये पार्लियामेंट नहीं होगा, लोकसभा होगा, यानी हाउस ऑफ पीपल होगा। तो statement one is incorrect. Statement two देखिए दोस्तों, the member of parliament disqualified on the ground of defection shall be disqualified to be appointed as a minister. हाँ बिल्कुल सही बात है, जिस इंसान को, ए, डिफेक्स-, डिफेक्शन के कारण डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है वो इंसान मिनिस्टर भी नहीं बन सकता है, ठीक है। फिर थर्ड देखिए, member of parliament disqualified on the ground of defection shall be disqualified to hold any remunerative political post. बिल्कुल सही बात है, अगर on the ground of defection आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है किसी एमपी, एमपी को, तो वो कोई भी रिम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट पर वो नहीं बैठे हो सकते हैं। रिम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट किसको बोलते हैं? जिस पोस्ट पर, जिस पोस्ट पर होने के कारण आपको कुछ सैलरी वगैरह दिया जा रहा हो गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। तो टू और थ्री आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। Right answer is option number A, two और थ्री करेक्ट हो गया, right answer is option number B. आइए दोस्तों क्वेश्चन है, अब ये 6th schedule के ऊपर एक क्वेश्चन है। 6th schedule में आपको पता होना चाहिए कि असम है, मेघालय है, मिजोरम है और त्रिपुरा है, ये चार स्टेट्स हैं, ठीक है। बाकी धीरे धीरे इसके प्रोविजंस को और समझेंगे, ठीक है। Uh, consider the following statements about the sixth schedule. तो 6th schedule के बारे में आपको स्टेटमेंट्स है। 6th schedule extends to state of Assam, Meghalaya, Mizoram and Tripura, इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत हो गया दोस्तों, not Manipur, Tripura it is. दूसरा देखिए, the tribal areas of sixth schedule falls outside the executive authority of the concerned state. ठीक है, देखिए ऐसा कुछ नहीं है, जो executive authority of concerned state के अंदर ही आता है tribal area of sixth schedule, ठीक है। बस ये बात अलग है कि वहां पर कुछ स्पेशल प्रोविजंस जरूर होते हैं, ठीक है, लेकिन वो executive authority of concerned state के अंदर ही आता है, वो उसके आउटसाइड फॉल नहीं करता है। फिर थर्ड देखिए, governor can reorganise and alter the boundaries of autonomous districts under the schedule. ये स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है। जो 6th schedule का जो बाउंड्रीज है, ये 6th schedule का मतलब क्या होता है, 6th schedule में अगर आप फॉल करते हैं, किसी भी कोई भी एरिया फॉल करता है, तो वहां पर बनाई जा सकती है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या फिर ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल, ठीक है। अगर एक से अधिक डिस्ट्रिक्ट्स में है तो उसको ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल बोला जा सकता है या फिर ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बोला जा सकता है, ठीक है। और <laughs> इसका कुछ बाउंड्री होगा, ठीक है, एक स्टेट के अंदर अंदर में इसी कुछ बाउंड्री होगी, जैसे ये ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हो गए, तो इसके बाउंड्री को अल्टर करना, इसको घटाना बढ़ाना, इसके नेम को चेंज करना, ये सारा पावर किसके पास है, गवर्नर के पास है, ठीक है। तो ठीक है, इनकरेक्ट यहाँ पूछा जा रहा है दोस्तों, तो 1 और 2 इनकरेक्ट है, option number B is the right answer. देखिए 6th schedule किसके, किस पर किस पर लागू होता है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है। Tribal areas in 4 states Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram have been constituted as autonomous districts. तो जो भी ट्राइबल एरियाज हैं उनको क्या बोला जाएगा, ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट्स बोला जाएगा। तो district and regional councils can make laws on certain specified matters. तो जो सर्टेन स्पेसिफाइड मैटर्स हैं सिर्फ उस पर ये जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स हैं वो लोग एक्ट बना सकते हैं। किस पर, किस पर, land, forest, canal water, shifting cultivation, village administration, inheritance of property, marriage and divorce and social customs. लेकिन they do not fall outside the executive authority of the state concern. अपने स्टेट के एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी के अंदर ही वो लोग फॉल करते हैं। फिर थर्ड देख लीजिए, तो थर्ड तो governor is empowered to organize and reorganize the autonomous districts, thus he can increase or decrease the areas or change their names or define their boundaries and so on. ठीक है, एरिया चेंज कर सकता है, उनका नेम चेंज कर सकता है, बाउंड्रीज को घटा बढ़ा सकता है, कुछ भी कर सकता है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 9 देख लेते हैं। देखिए, consider the following statements about autonomous districts under sixth schedule. Sixth schedule के अकॉर्डिंग जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट्स बनती हैं उनके बारे में स्टेटमेंट्स दिया हुआ है और हम लोगों को करेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है। <coughs> तो देखिए, the elected and nominated members of autonomous districts hold term for 5 years. पहले समझ लेते हैं ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में होते कितने मेंबर हैं। तो एडीसी इसको बोलेंगे हम लोग आपसे। तो एडीसी में होते हैं टोटल 30 मेंबर्स, 30 मेंबर्स होते हैं टोटल। इस 30 मेंबर्स में 26 होते हैं इलेक्टेड, और फोर होते हैं नॉमिनेटेड। जो इलेक्टेड मेंबर्स हैं दे हो दे उनका टर्म होता है पाँच साल का, they hold term for five years. जो नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं चार, ये होल्ड करते हैं ऑफिस को प्लीजर ऑफ द गवर्नर, ठीक है, प्लीजर ऑफ द गवर्नर, जब तक गवर्नर को अच्छा लगे, ठीक है, जब तक गवर्नर को अच्छा लगे, यानी गवर्नर के प्लीजर पर होल्ड करते हैं, इनका फाइव ईयर्स का टर्म नहीं होता है नॉमिनेटेड मेंबर्स का, इसलिए स्टेटमेंट वन क्या हो गया आपका, इनकरेक्ट हो गया। समझ गए आप इस बात को। दूसरा देखिए, the district council is empowered to collect revenue in autonomous districts under six schedule. बिल्कुल, जो एडीसी है दोस्तों, इसके पास पावर होता है, ठीक है, रेवेन्यू कलेक्ट करने का, तो दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। तीसरा देखिए, the laws made by district council administrators require assent of the governor, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। ये एडीसी वो जो सब्जेक्ट्स मैंने पीछे आपको बताया था, land, forest, canal water, cult, shifting cultivation, फिर inheritance of property, marriage, divorce, social customs, ये सब उस पर ये एडीसी लॉ बना सकती है, ठीक है, बट उन सारे लॉज को एसेंट चाहिए होगा गवर्नर का, तो थर्ड इज ऑल्सो करेक्ट। <laughs> तो राइट आंसर क्या हो गया इसका दोस्तों, नाइन्थ का option number B, two and three only. फिर टेंथ क्वेश्चन बहुत इजी है, which of the following schedules to the constitution of India provides for setting up of autonomous district councils. तो देखिए दो शेड्यूल है, आपको पता ही होगा, 5th और 6th। 6th schedule में चार स्टेट्स आते हैं, असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। 5th schedule में आते हैं, इसमें लगभग टेन स्टेट्स आते हैं दोस्तों, इसमें झारखंड है, उड़ीसा है, ठीक है, आंध्रा है, तेलंगाना है, महाराष्ट्र है, छत्तीसगढ़ है, एमपी है, गुजरात है, राजस्थान है। देख लीजिए दस होना चाहिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, राजस्थान हो गया, नौ हो गया, एक स्टेट और बच गया दोस्तों, लेकिन बचा कौन सा वो नहीं पता। <laughs> ठीक है, तो टोटल टेन स्टेट्स हैं इसमें, इसमें टोटल फोर स्टेट्स हैं। ये तो सबसे पहली बात हो गई। अब देखिए जो 6th schedule के अंदर अंतर्गत जो काउंसिल बनाई जाती है उसको बोलते हैं ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या फिर ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल्स, ठीक है। 5th schedule के अंतर्गत जो काउंसिल बनाई जाती है उसको बोलते हैं tribal advisory council, tribal advisory council. Autonomous district council या ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल में मेंबर्स होते हैं थर्टी, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल में मेंबर होते हैं ट्वेंटी, ठीक है। और इसमें 26 इलेक्ट होते हैं और 4 जो है उसको गवर्नर नॉमिनेट करते हैं। ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल में जो प-, 20 मेंबर हैं, इसमें लगभग 15 मेंबर देखिए ये इलेक्ट होते हैं, लेकिन ये ऑलरेडी जैसे एमएलए जो इलेक्ट हुए हैं आपके, अ, असेंबली के लिए, उन्हीं एमएलए में से जो ट्राइबल लोग हैं वही आ जाते हैं, ये 15 बैठ जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। यानी इसके लिए अलग से कुछ इलेक्शन नहीं होता है, ठीक है। और 5 लोग किसी और तरीके से आते हैं, ठीक है, लेकिन ये 15 तो सीधे क्या आ जाते हैं, एमएलए ही बैठ जाते हैं, ठीक है। तो ये सारा आपको ध्यान रखना है। तो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कौन से शेड्यूल से बनता है, 6th से बनता है। 5th से क्या बनता है, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल। तो 10th का right answer is option number D. देख लेते हैं इसके बारे में कुछ कुछ। तो 6th schedule से बनते हैं ये आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। यहाँ ट्राइबल एरिया जो है ये टेक्निकली डिफरेंट है 5th schedule से, ठीक है। अ, ये सारे एरियाज फॉल करते हैं within the executive authority of the state, ठीक है। Provision has been made for creation of district council and regional council for exercise of certain legislative and judicial powers. Governor का क्या क्या पावर है यहाँ पर वो देख लीजिए। ऑर्गेनाइज और reorganise any area of autonomous district, increase the area, diminish the area, change the name, define the boundaries, ये सारा कुछ कर सकते हैं वो related to autonomous district council, ठीक है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 11 देख लेते हैं। The provisions of the fifth schedule of the constitution of India shall not apply to which of the following states. तो 5th schedule, किस पर अप्लाई नहीं होगा, तो देख लीजिए झारखंड और अरुणाचल प्रदेश में से झारखंड में तो अप्लाई होगा, त्रिपुरा और मेघालय में से किसी में भी अप्लाई नहीं होगा, आसाम और मिजोरम, मिजोरम में से किसी में भी अप्लाई नहीं होगा, उड़ीसा और मणिपुर में से मणिपुर पर अप्लाई नहीं होगा लेकिन उड़ीसा पर अप्लाई होगा, ठीक है। तो यहाँ पर किस पर अप्लाई नहीं होगा तो आप देख लीजिए 2 और 3 पर ये, अ, अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा 11th का ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आप इतना समझ लीजिए कि जहाँ 6th schedule लग रहा है वहाँ 5th नहीं लगेगा। और 6th schedule कहाँ लग रहा है, आसाम, अ, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, ये चार स्टेट पर क्या लग रहा है, 6th schedule लग रहा है। तो 5th schedule जो है वो इन चार के अलावा ही स्टेट्स पर लागू होगा, बस इतना आपको ध्यान में रखना है। तो 11th का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। देख लीजिए आर्टिकल 244 कहता है, the provisions of fifth schedule shall apply to the administration and control of schedule areas and scheduled tribes in any states other than in any states other than the states of Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. क्यों? क्योंकि इन पर क्या लागू हो रहा है, 6th schedule लागू हो रहा है, ठीक है। Uh, philosophy behind the schedule area is that they are inhabited by aboriginals who are socially and economically backward, ठीक है। Uh, therefore the whole of the, uh, Normal administrative machinery operating in the state is not extended to the scheduled areas and the central government has somewhat greater responsibility for uh, this area. ठीक है, आई क्वेश्चन ट्वेल्थ देखते हैं दोस्तों। With reference to fifth schedule of the constitution of India consider the following statements. तो 5th schedule के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स हम लोग देखना है। तो ये देखते हैं, the president of India has the power to declare a particular region as a scheduled area. तो जो 5th schedule का जो डिक्लेरेशन होता है दोस्तों, ठीक है, वो कौन करते हैं, वो प्रेसिडेंट करते हैं। और ध्यान रहे कि उसका बाउंड्री वगैरह बढ़ाना का भी सारा काम जो है वो प्रेसिडेंट ही करते हैं, ठीक है। और ये काम करने के लिए वो गवर्नर से कंसल्ट कर, कर सकते हैं, ठीक है। गवर्नर से क्या कर सकते हैं, कंसल्ट करते हैं, लेकिन करेंगे कौन, प्रेसिडेंट करेंगे, ये बात आपको ध्यान रखना है। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा देखिए, when required by the president the governor has to submit a report regarding the administration of such areas, ठीक है। जनरली एक साल में और अदरवाइज अलग से भी वो हर साल वैसे मांग सकते हैं रिपोर्ट, और अदरवाइज बीच में भी मांग सकते हैं उस टाइप के एरियाज से, यानी scheduled areas, 5th schedule areas के एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग प्रेसिडेंट जो है गवर्नर से कभी भी रिपोर्ट मांग सकते हैं। फिर देखिए, each state with a scheduled area may or may not establish a tribal tribes advisory council. ये गलत बात है, जिस भी स्टेट में शेड्यूल्ड एरियाज होगी उनको ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल बनाना ही है, ठीक है, ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल बनाना ही है। तो तीसरा इनकरेक्ट है। ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या होगा, option number A, 1 and 2 only. आइए देखिए, president is empowered to declare an area to be a scheduled area. Scheduled area declare करने का अधिकार किसको, प्रेसिडेंट को है। He can also increase और डिक्रीज इट्स एरिया। शेड्यूल्ड एरिया का क्या एरिया को घटाए बढ़ा सकते हैं, बाउंड्री को अल्टर कर सकते हैं, रेसिंड सच डेजिग्नेशन, और प्लस शेड्यूल्ड एरिया से किसी एरिया को हटा भी सकते हैं, और make fresh orders for redesignation, ठीक है, in consultation with the governor of the state, governor से कंसल्ट करके, ठीक है। फिर executive power of state extends to the scheduled areas therein, but the governor has a special responsibility regarding such areas, ठीक है। गवर्नर के पास स्पेशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज है 5th schedule areas के लिए। He has to submit a report to the president regarding the administration of such areas annually, annually और whenever so required by the president. साल में देना है या फिर प्रेसिडेंट जब भी मांगे उस एरिया के एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग रिपोर्ट, तो फिर गवर्नर को, प्रेसिडेंट को वो रिपोर्ट सौंपना होगा। फिर देखिए थर्ड देखिए, each state having a scheduled area has to mandatorily establish the tribes advisory council. Tribes advisory council banana mandatory है दोस्तों।
It consist of twenty members, twenty members इसमें होते हैं, three fourths are representatives of scheduled tribe, ठीक है, in the state legislative assembly, यानी जो एमएलए होते हैं ना, ट्राइबल एमएलए, जो वही हो जाते हैं इसके थ्री फोर्थ मेंबर, यानी पंद्रह मेंबर, ठीक है। एक बात आपको ध्यान में रखना है, <laughs> पहले कंफ्यूजन पहले तो क्लियर करिए। Fifth schedule, sixth schedule, fifth schedule में बनता है ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या फिर ऑटोनोमस रीजनल काउंसिल, मेंबर्स होते हैं इसमें थर्टी, और ये पर ऑटोनोमस, जैसे एक स्टेट में तीन ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है तो यहाँ तीन तीन काउंसिल बनेंगे, मतलब तीस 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 के बनेंगे, ठीक है। 5th schedule में मान लीजिए, 5th schedule हो गया आपका, आ, इसके तहत बनाया जाएगा आपका ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल, ठीक है। अब मान लीजिए एक स्टेट में, एक स्टेट में एक से ज़्यादा, एक दो तीन जो है आपका 5th schedule areas हैं। जैसे झारखंड में मान लीजिए एक हो गया लोहरदगा, एक लातेहार, एक पूर्वी सिंहभूम, तीन जगह है ये आपका 5th schedule areas. लेकिन ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल एक ही बनेगी, पूरे स्टेट की एक ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल बनेगी, ठीक है, जिसमें मेंबर होंगे कितने, ट्वेंटी, जिसमें कि पंद्रह क्या हो जाएंगे ट्राइबल एमएलए, और पांच कहीं किस पांच का तरीका कुछ होगा, गवर्नर या तो उसको नॉमिनेट करेंगे, पता नहीं, ठीक है। अब एक बात ध्यान रहे, ये 6th schedule और 5th schedule के अलावा भी किसी, किसी स्टेट में मान लीजिए ट्राइबल्स की पॉपुलेशन अधिक है, ठीक है, तो वहां पर भी ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल बनाई जा सकती है, इवन दो वो 5th schedule area में नहीं है, 6th schedule area में नहीं है, बट ये ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल वहां पर भी बनाई जा सकती है अगर, अगर प्रेसिडेंट डायरेक्ट करें तो। Similar council can be established in a state having scheduled tribes, जहां पर शेड्यूल्ड ट्राइब्स हैं, ठीक है, लेकिन शेड्यूल एरियाज नहीं, यानी 5th और 6th schedule में वो फॉल नहीं करता है, फिर भी अगर प्रेसिडेंट डायरेक्ट करे तो वहां पर भी tribal advisory council, tribal advisory council, वो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल नहीं, ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल जो कि अदरवाइज किसमें बनती है, 5th schedule में बनती है, वो वहां पर भी बनाई जा सकती है जो कि 5th और 6th दोनों शेड्यूल में फॉल नहीं करता है, ठीक है। इन डिफरेंसेस को दोस्तों आपको एकदम क्लैरिटी के साथ अपने दिमाग में छाप लेना है। आइए क्वेश्चन थर्टींथ देखते हैं। The office of this political party is empowered to direct that any particular act of parliament or the state legislature does not apply to a schedule area, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो ऑफिस है दोस्तों वो ये बोल सकते हैं कि स्टेट लेजिस्लेचर या पार्लियामेंट का कोई पर्टिकुलर कानून जो है इस शेड्यूल एरिया में लागू नहीं होगा। तो ये किसकी ऑफिस है, ये ऑफिस है दोस्तों आ, ये गवर्नर की ऑफिस है, ठीक है। एक गवर्नर के पास ये पावर होता है ये बताने का, ठीक है। देखिए, it can also make regulations for the peace and good government of a schedule area after consulting the tribes advisory council. तो ट्राइब्स एडवाइजरी काउंसिल किसमें बनती है, 5th schedule के अकॉर्डिंग बनती है, और 5th schedule के अकॉर्डिंग किसी स्टेट लेजिस्लेचर का कोई लॉ या फिर पार्लियामेंट का कोई लॉ एक 5th schedule area पर लागू होगा या नहीं होगा, ठीक है, ये डायरेक्ट करने का पावर किसके पास है, गवर्नर के पास है, ठीक है, गवर्नर के पास है कि ये स्टेट लेजिस्लेचर का लॉ या पार्लियामेंट का कोई law particular schedule areas under 5th schedule उस पर लागू होगा या नहीं होगा, ये डायरेक्ट करने का पावर किसके पास है, गवर्नर ऑफ the state के पास है।
आइए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। देखिए, an amendment to the fifth and sixth schedules of the constitution would require the consent of the state legislature. ये गलत है। अगर 5th या सिक्स्थ, 6th schedule में कोई भी अमेंडमेंट करना है दोस्तों तो इसके लिए चाहिए सिंपल, सिंपल मेजोरिटी चाहिए इसके लिए, ध्यान रहे। और ये पर्टिकुलर अमेंडमेंट जो है अंडर आर्टिकल 368 नहीं होगा, क्योंकि अंडर आर्टिकल 368 जो भी अमेंडमेंट चाहिए होती है उस करना होता है, उसके लिए क्या चाहिए, स्पेशल मेजोरिटी चाहिए होता है। तो 5th या 6th schedule में कोई भी बदलाव जो होगा वो सिंपल मेजोरिटी से हो जाएगा, ना कि आर्टिकल 368 के तहत होगा वो। तो पहला स्टेटमेंट तो आपका क्या है, गलत है। दूसरा देखिए, the constitution requires the president to appoint a commission to report on the administration of scheduled areas. बिल्कुल सही बात है। जो शेड्यूल्ड एरियाज है उसके <laughs> उसके एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, उसका एडमिनिस्ट्रेशन सही चल रहा है या नहीं चल रहा है, इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन प्रेसिडेंट को बोलता है कि आप कमीशन बिठाएँगे, ठीक है। और इसी के रिगार्डिंग प्रेसिडेंट ने अभी तक कमीशन बनाया। ये कौन सा आर्टिकल में बोला गया दोस्तों, ये आर्टिकल 339 में बोला गया है, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग प्रेसिडेंट ने कमीशन बनाया है, एक कमीशन बनाया है आपका धेबर कमीशन, धेबर कमीशन, ठीक है। धेबर कमीशन सबसे पहला कमीशन है, इसको बनाया गया था 1960 में। धेबर कमीशन को 1960 में बनाया था प्रेसिडेंट ने। दूसरा बनाया है दिलीप सिंह भूरिया कमीशन, दिलीप सिंह भूरिया कमीशन, ये रिसेंट है, रिसेंट मतलब ये 2002 में बनाया गया था, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान रहे कि आर्टिकल 339 के अकॉर्डिंग प्रेसिडेंट को ये <laughs> बोला गया है कि शेड्यूल्ड एरियाज का प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके रिगार्डिंग आप कमीशन बिठाएँगे। और इसी के रिगार्डिंग प्रेसिडेंट ने अभी तक दो बार कमीशन बिठाए हैं, जिसमें कि एक है धेबर कमीशन 1960 में बिठाया गया था और एक है दिलीप सिंह भूरिया कमीशन जिसको कि 2002 में बिठाया गया था। तो दूसरा स्टेटमेंट आपका बिल्कुल सही है दोस्तों, पहला तो गलत है, दूसरा सही है। आइए थर्ड स्टेटमेंट पर नजर डालते हैं। The acts of parliament और the state legislature either do not apply to autonomous districts and autonomous regions और apply with specified modifications and exceptions. तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जो ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं या ऑटोनोमस रीजनल का रीजनल रीजन्स होते हैं, ठीक है, अंडर 6th schedule, ठीक है, वो हमेशा जो है वहाँ पर पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर का कोई कानून डायरेक्टली या तो अप्लाई ही नहीं होता है, और यदि अप्लाई होता है तो उसमें स्पेसिफाइड मॉडिफिकेशंस एंड एक्सेप्शंस होते हैं, ठीक है। अब आप एकदम जो है ना अगले 2 मिनट तक एकदम मेरी बातों को ध्यान से सुनेंगे। <coughs> Fifth schedule, sixth schedule. Fifth schedule में अप्लाई हो रहा, ये अप्लाई हो रहा है टेन स्टेट्स पर, और ये है ये है फोर स्टेट्स पर। फोर स्टेट्स असम, मेघालय, मिजोरम मिजोरम और त्रिपुरा। यहाँ स्टेट लेजिस्लेचर का कोई एक्ट हो या पार्लियामेंट का कोई एक्ट हो, ये अप्लाई होगा कि नहीं होगा, ये कौन बताएंगे? गवर्नर बताएंगे। ठीक है, अब देखिए सिक्स्थ शेड्यूल में ध्यान रहे, आसाम की बात करें अगर तो आसाम में प्रेसिडेंट का, पार्लियामेंट का कोई एक्ट हो या फिर स्टेट लेजिस्लेचर का कोई एक्ट हो, पार्लियामेंट का कोई एक्ट हो या फिर स्टेट लेजिस्लेचर का एक्ट हो, ये दोनों में जो डिसीजन होगा, यानी कि उसको सिक्स्थ शेड्यूल एरिया में इंप्लीमेंट करना है या नहीं करना है, या किस मॉडिफिकेशन के साथ उसको इंप्लीमेंट करना है, ये पावर है गवर्नर के पास, ये पावर है गवर्नर के पास। ठीक है, आसाम के अलावा जो तीन आपके सिक्स्थ शेड्यूल स्टेट्स हैं, यानी मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, ठीक है, इन तीनों स्टेट्स में अगर पार्लियामेंट का कोई लॉ है, पार्लियामेंट का कोई लॉ है तो वो एप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा, ये डिसाइड करेंगे। एप्लीकेबल होगा तो किस मॉडिफिकेशन के साथ होगा, ये डिसाइड करेंगे प्रेसिडेंट, ये डिसाइड करेंगे प्रेसिडेंट। और अगर स्टेट लेजिस्लेचर का कोई लॉ है, स्टेट लेजिस्लेचर का कोई लॉ है तो वो एप्लीकेबल होगा कि नहीं होगा, और एप्लीकेबल होगा तो किस मॉडिफिकेशन के साथ एप्लीकेबल होगा, ये डिसाइड करेंगे गवर्नर। ठीक है, बहुत ही इंट्रिकेट है डिटेल्स, एक बार आप समझ लेंगे तो कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, फिफ्थ शेड्यूल एरियाज में स्टेट लेजिस्लेचर का हो या पार्लियामेंट का कोई भी एक्ट एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा, या किस मॉडिफिकेशन के साथ होगा, it will be decided by the governor. Sixth schedule area में आसाम में प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों का लॉ जो है स्टेट में एप्लीकेबल होगा गवर्नर के द्वारा, लेकिन बाकी जो तीन सिक्स्थ शेड्यूल स्टेट्स हैं यानी मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा, वहां पर पार्लियामेंट का लॉ एप्लीकेबल होगा प्रेसिडेंट के द्वारा और स्टेट लेजिस्लेचर का लॉ होगा गवर्नर के द्वारा। ठीक है, इस बात को एकदम भली भांति मन में बिठा लीजिए। ठीक है, इससे क्वेश्चन पूछ करके आप बढ़िया अच्छे अच्छे स्टूडेंट्स को फंसाया जा सकता है। सिंपल मतलब थोड़े मीडियम स्टूडेंट्स की तो बात ही कुछ और है। ठीक है, तो फोर्टीन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number option number D. ठीक है, टू एंड थ्री करेक्ट है। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं। As per the anti-defection provisions, a member of either house of parliament or either house of state legislature belonging to any political party who is disqualified on the ground of defection shall also be disqualified too. सीधी सी बात है कि जो एंटी डिफेक्शन के अकॉर्डिंग किसी एमपी या एमएलए को जिसको कि डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, वो और कौन कौन चीज़ों के लिए डिस्क्वालीफाई है। तो पहला देखिए, वोट और कंटेस्ट इन इलेक्शंस। दोस्तों जो भी एमपी या एमएलए से डिस्क्वालीफाई हो गया है वो वोट भी कर सकता है और दोबारा किसी इलेक्शन में वो कंटेस्ट भी कर सकता है। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है आपका। वोटिंग और इलेक्शन में कंटेस्टिंग के लिए कोई भी इंसान डिस्क्वालीफाई नहीं होता है, ठीक है, Anti defection के अकॉर्डिंग। फिर देखिए be appointed as a minister, हाँ मिनिस्टर के पद पर अपॉइंट होने के लिए वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है, तो सेकंड बिल्कुल करेक्ट है। फिर थर्ड देखिए to hold any remunerative political post, हाँ अगर कोई Anti defection के अकॉर्डिंग किसी को डिस्क्वालीफाई किया गया हो तो वो किसी भी रेम्यूनरेटिव पॉलिटिकल पोस्ट पर अपॉइंट नहीं किया जा सकता है, तो थर्ड इज ऑल्सो करेक्ट। तो फिफ्टींथ का राइट आंसर क्या हो गया आपका, option number B, two and three only. आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देख लेते हैं दोस्तों। Who among the following is empowered to make rules to give effect to provisions of the 10th schedule? तो टेंथ शेड्यूल के प्रोविजंस को इफेक्ट में लाने के लिए जो रूल्स हैं वो कौन बनाएंगे? तो रूल्स बनाया जाएगा दोस्तों presiding officer of the house के द्वारा, यानी लोकसभा में किसके द्वारा? स्पीकर के द्वारा। राज्यसभा में किसके द्वारा? चेयरमैन के द्वारा, ठीक है। उसी तरह से विधानसभा में किसके द्वारा? स्पीकर के द्वारा। और विधान परिषद, यानी विधानसभा किसको बोलते हैं? स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को बोलते हैं। विधान परिषद बोलते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल। तो स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में किसके द्वारा बनाएगा बनाया जाएगा? तो चेयरपर्सन के द्वारा, यानी जो भी प्रेसाइडिंग ऑफिसर है उन्हीं के द्वारा ये रूल्स बनाया जाएगा। तो सिक्सटीन का C is the right answer. आइए दोस्तों क्या कर रहा है, in which of the following famous judgment the Supreme Court held that the presiding officer while deciding a question under the 10th schedule functions as a as a tribunal. तो देखिए जो प्रेसाइडिंग ऑफिसर है, प्रेसाइडिंग ऑफिसर है यानी स्पीकर या चेयरमैन, ठीक है, वो वही डिसाइड करते हैं कि Anti defection के अकॉर्डिंग किसी को डिस्क्वालीफाई करना है कि नहीं करना है। तो ये जो डिसीजन वो ले रहे हैं वो एज ए ट्राइब्यूनल ले रहे हैं, एज ए ट्राइब्यूनल ले रहे हैं। और जैसे किसी भी ट्राइब्यूनल के जजमेंट को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है, उसी तरह से स्पीकर और या चेयर चेयरमैन के भी डिसीजन को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है, ठीक है। तो ये ए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि हो तो होलोहान केस में, ठीक है, किस में कहा है कि हो तो होलोहान केस में। तो सेवनटीन्थ का right answer is option number D. बाकी देखिए मिनर्वा मिल्स केस में क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने? मिनर्वा मिल्स केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स और फंडामेंटल राइट्स के बीच में बैलेंस होना एक बेसिक स्ट्रक्चर है। फिर इंदिरा साहनी केस में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, इसमें कहा है प्रिंसिपल्स ऑफ इक्वालिटी वगैरह के बात में बारे में बात कहा है और कहा था कि जो रिजर्वेशन है वो फिफ्टी परसेंट से ऊपर नहीं होना चाहिए। फिर I R Coelho case में आपके नाइन्थ शेड्यूल के ऊपर में बात हुई है, ठीक है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एटीन पर आते हैं। एटीन्थ लास्ट क्वेश्चन है, तो क्यों ना ये क्वेश्चन का आंसर आप करिए।
देखिए, if there are various tribes in an autonomous districts under sixth schedule, who among the following divides the autonomous districts into several autonomous regions? अगर एक ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट में बहुत सारे ट्राइब्स हैं तो उन, उन ट्राइब्स के अकॉर्डिंग एक ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट्स को ऑटोनोमस रीजन में कौन डिवाइड करेगा, ठीक है। तो कौन डिवाइड करेगा, तो पहला है प्रेसिडेंट डिवाइड करेगा, गवर्नर करेगा, या स्टेट की हाई कोर्ट करेगी, या नन ऑफ the above. तो ये आपको बताना है, ठीक है, and try to give a detailed answer, ठीक है, as I have always demanded. और अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो आप मेरे telegram channel C S C with Anand Mohan इसको ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, it is it is a moral duty of yours, and channel को सब्सक्राइब करिए। और मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।